हेलो, नमस्ते, कैसे हैं आप लोग? आज हम बनाने वाले हैं केले का कोफ्ता। केले का कोफ्ता बनाने के लिए मैं चार कच्चे केले ले रही हूँ। केले को दोनों साइड काट लेंगे, फिर केले को बॉयल कर लेंगे। केले अच्छे से बॉयल हो गया है, फिर हम इसको छील लेंगे। छीलने के बाद हाथ से मैश कर लेंगे। फिर हम इसमें तीन चम्मच बेसन, एक बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटी हुई लहसुन, बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, बारीक कटा हुआ अदरक, बारीक कटी हुई धनिया पत्ता डाल देंगे। फिर हम इसमें मसाले डालेंगे। मसाले के लिए मैं ले रही हूँ स्वाद अनुसार नमक, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और गरम मसाला। फिर हम इसमें अजवाइन डालेंगे। इन सबको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद छोटे छोटे बॉल जैसे कोफ्ते को हम तैयार कर लेंगे। फिर हम इसको फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैं सरसों का तेल ले रही हूँ। आप चाहे तो रिफाइंड ऑयल भी ले सकते हैं। तेल गरम हो गया है, हम इसमें एक एक करके सारे कोफ्ते को डाल देंगे। इसको अलट पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कोफ्ते को फ्राई करने के लिए मुझे पाँच मिनट लग गए थे। फिर हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। कोफ्ते अच्छे से फ्राई हो गया है, फिर हम इसको निकाल लेंगे। अब हम ग्रेवी के लिए मसाला बनाएँगे। मसाले में मैं ले रही हूँ दो मीडियम साइज़ प्याज, लहसुन की कलियाँ, अदरक, दो हरी मिर्ची, इसका हम पेस्ट बना लेंगे। फिर हम उसी कढ़ाई में एक तेज़पत्ता, एक लाल मिर्च और जीरा डाल देंगे। फिर हम इसमें मसाले डालेंगे। मसाले डालने के बाद इसको भूनेंगे। भूनने के बाद मैं इसमें एक मीडियम साइज़ टमाटर डाल रही हूँ। टमाटर डालने के बाद नमक बहुत ज़रूरी है। नमक डाल लीजिए, हल्दी डाल लीजिए। फिर हम इसमें वही बेसिक मसाले डालेंगे। धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, काली मिर्च पाउडर और मिर्ची पाउडर। इन सबको पानी में घोल लेंगे, फिर मसाले में डाल देंगे। इसको हम भून लेंगे। तब तक भूनेंगे जब तक तेल ना छोड़ने लगे कढ़ाई से। फिर हम इसमें पानी डाल लेंगे। पानी डालने के बाद इसको बॉयल होने देंगे। बॉयल होने के बाद इसमें सारे कोफ्ते डाल देंगे। कोफ्ते को भी हम पाँच मिनट तक बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे। फिर हम इसमें धनिया पत्ता डाल देंगे। बहुत ही स्वादिष्ट ग्रेवी वाले कोफ्ते तैयार है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक कीजिए। Thank you.